आज हम बनाएंगे टमाटर की खटी मीथी तीखी चटनी जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है यह साइड डेश है आप इसे लंच बॉक्स या ट्रैवल की टाइम भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं आप इसे रोटी पराठा के साथ सर्फ करें बहुत ज़्यादा टेस सकते हैं इसका पानी मैंने फेका ने इसे भी यूज़ किया है अब तड़के के लिए हमें चाहिए पंच फोरन जिसमें अजवाइन मग्रेल सौफ सर्सों के दाने और जीरा है और कुछ लसुन की कलिया जिसे मैंने काट लिया चार से पांच चिसूखी लाल मिर्च और ड्र अब हम इसमें पच फोरन आइट कर देंगे पच फोरन डालने के बाद पच फोरन को हम कुछ सकेंड के लिए भूल लेंगे और अब मैं इसमें सूखी लाल मिर्च डाल दूँगी जिसको मैंने बीच से तोड़ लिया और इसे भी हम कुछ सकेंड के लिए भूल लेंगे हमें फ्लेम इस टाम एकदम लो रखना ने तो सारी तड़के हमारा जल जाएगा अब मैं इसमें थोड़ा से हिंग डालूंगे पिंच इतना अब इसमें हमने जो टमाटर बॉयल किया हुआ रखा था उसको डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से हम एक बार मिक्स कर लेंगे इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे हम धके छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम पे 15 मेड के लिए करीब 15 मेड बाद आप देख सकते टमाटा ने और पानी छोड़ दिया तो इसे अब हमें हाई फ्लेम पे बीच-बीच में चलाते हुए इसे हमें पकाएंगे अब हम इसे continue ने चलाना है बीच-बीच में चलाते हुए हमें इसे पका लिएंगे तो इसे मैं फिर से ढख दूँगे 10 मिट के लिए करीब 10 मिट बाद आप देख सकते कुछ हद तक पानी सूप गया है तो इसमें हम और भी चीज़े एड़ करेंगे और उन सब के साथ में इसे पकाएंगे तो अब मैं इसमें पिंच इतना नमक डाल दूँगी जो चटनी का खटा मीटा जो टेस्ट है उस टेस्ट को ये बैल ये और गैनिक है ये हमने घर पे ही बनाएवा गुड है इसको में डाल दूँगी इसे टेस्ट काफी अच्छा आता है आप चाहिद इसके ज़िए चीनी या गुड आप दोनों यूज़ करें लेकिन ये गुड में ही चटनी काफी अच्छी लगती है तो इसे गुड में ही कर सकते हैं सच में चटनी बहुत यह अच्छी लगती है इसे अब हम खुले में पकाएंगे बीच बीच में चलाते हुए जब तक कि पानी पूरी अच्छी तरह से सूख न जाए लगबग 15 मेर बाद आप देख सकते हैं चटनी हमारी हो चुकी है अगर आपको चटनी पतली पसंद दे तो आप इस स्टेश में इसे बंद कर देए थंड़ा होने के बाद थोड़ा सा और थिक हो जाएगा मैं इसे थोड़ा सो और थिक करूँगी क्योंकि मैं अपने बच्चे की लंच बॉक्स के लिए से यूज करूँगी इसलिए बैसे थोड़ा सो और पानी को सुखा दूँगी आप देख सकते हैं चटनी हमारी किती यमी दिख रही है सो फ्रेंट चटनी हमारी एकदम अच्छी तरह से पक चुकी है इसे में अलग से बर्तन में निकाल दूँगी तक यह थंड़ा होने के बाद और भी जादा थिक हो जाएगा आप इसे रोटी पराठा के साथ सौफ करें सच्छ में बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है आपको मेरी रेसेपी अच्छी लगी हो तो प्लीज मुझे कमें सेक्षन में बताएं वीडियो अच्छी लगी तो मैं लाइक शूर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू